Hello students, welcome back to my YouTube channel Shree Career Institute. जैसा कि हमने हमारे लास्ट वीडियो में देखा था lesson 10 The Balloon Man, जो कि MP board class 8 English का चैप्टर है, इसे मैंने एक्सप्लेन किया था अपने लास्ट वीडियो में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में इसकी एक्सरसाइज को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन है लिसन एंड रिपीट, सुनिए और दोहराइए। यहाँ पर ये जो वर्ड्स हैं ये राइमिंग वर्ड्स हैं। राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं? जिनकी राइम यानी कि आवाज़, साउंड सेम होता है। जैसे कि डेज, स्टेज, रेस, तो यहाँ लास्ट में इसका साउंड क्या हो रहा है? सेम हो रहा है। ठीक उसी तरीके से bunch, lunch, munch, green, teen, between, high, sigh, tie. तो यहाँ पर ये वर्ड्स क्या है? राइम कर रहे हैं, राइमिंग वर्ड्स हैं। आगे देखिए वर्ड्स पावर में फर्स्ट है pick out the rhyming words from the poem for the following words. यहाँ पर हमें पोम से ही इन जो दिए गए वर्ड्स हैं इनके राइमिंग वर्ड्स को लेना है। तो मैंने यहाँ ऑलरेडी आपके लिए लिख रखे हैं, जैसे कि फोल्ड से, तो फोल्ड्स का राइमिंग वर्ड हमारी पोम में आया था होल्ड्स। ठीक उसी तरीके से फनी है, तो फनी का राइमिंग वर्ड हमने देखा था सनी, डाइनिंग का देखा था शाइनिंग, मग का देखा था टग और फेलिंग का देखा था सेलिंग। इन सभी वर्ड्स के मीनिंग मैंने आपके साथ वीडियो में शेयर किए थे। जब मैंने चैप्टर एक्सप्लेन किया था मैंने एक एक वर्ड का आपको मीनिंग बताया था। अगर आपको इसके मीनिंग जानने हैं या समझ में नहीं आ रही मीनिंग तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, write the encircled words against their correct meaning. अब यहाँ पर इनके ये जो वर्ड्स दिए गए हैं उनके सही मीनिंग के सामने इन्हें लिखना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर क्या है, पहला है where the things are sold, जहाँ पर चीज़ें बेची जाती है तो वो क्या है, मार्केट, तो हमने मार्केट को लिख लिया। अगला है a bag of thin rubber that becomes larger and rounder when filled with air. एक ऐसा थिन रबड़ का बैग होता है, थिन यानी पतला रबड़ का बैग होता है, जब उसमें हवा भरी जाती है तो वो क्या हो जाता है, बड़ा और गोल हो जाता है, तो वो क्या होता है, बलून। क्या हो जाएगा, बलून। अगला है a vehicle with 2 और 4 व्हील्स पुल्ड बाय अ हॉर्स। ऐसा व्हीकल, ऐसा साधन जिसे कि घोड़ा खींचता है, चलाता है, चार पहियों वाला, तो वो होता है कार्ट। ये भी हो गया।
अगला क्या है? A thread used to tie the balloon. जो बलून रहता है उसे बांधने का जो थ्रेड होता है, धागा होता है, वो, वो होता है स्ट्रिंग, लिख दिया। अब लास्ट बचा है the space above the earth that you see when you look up. Earth के मतलब हमारी जो धरती है उसके बाहर जो स्पेस है वो जब हम ऊपर देखते हैं तब दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है हमें? स्काई यानी आसमान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कॉम्प्रहेंशन में हमारे सामने है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। दिए हुए प्रश्नों के उत्तर हमें देने हैं, जो उत्तर मैंने यहाँ लिख रखे हैं। चलिए देखते हैं। पहला है who always comes on market days. कौन बाजार के दिनों में हमेशा आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा The Balloon Man. तो हु की जगह आपको क्या लिखना है? The Balloon Man, और बाकी पीछे क्वेश्चन में से लिखना है always comes on market days. तो क्या हो जाएगा? गुब्बारे वाला हमेशा बाजार वाले दिनों में आता है। अगला क्वेश्चन क्या है? व्हाट डज ही होल्ड. वह क्या पकड़े हुए रहता है? तो आंसर हो जाएगा he holds a lovely bunch of balloons. वह गुब्बारों का एक सुंदर गुच्छा पकड़े रहता है। अगला क्या है? What are the colours of the balloons which shine far away. देखिए जो गुब्बारे दूर से चमक रहे हैं उनकी क्या रंग है? तो हमने पोम में पढ़ा था। क्या होगा answer? The balloons which shine far away are red, purple, blue and green. जो गुब्बारे दूर से चमक रहे हैं वे लाल, जामुनी, नीले व हरे रंग के हैं। What do the balloons look like in the sky. Balloons आसमान में कैसे दिखाई देते हैं? तो आंसर होगा the balloons tug and tug like anything in the sky. जो बलून्स है वो आसमान में इधर उधर जाते हुए दिखाई देते हैं। आगे देखिए क्या है, write any four lines of the poem. हमें पोम की कोई भी फोर लाइंस लिखनी है, तो हम कोई भी फोर लाइंस हमारी पोम्स के अंदर से लिख सकते हैं या आप सेल्फ करें। ठीक है, आपको जो भी फोर लाइन पोम में पसंद आती है आप वो लिख सकते हैं। एफ क्वेश्चन क्या है, what does the poet say in the third stanza. Third stanza में पोएट यानी कवि क्या कह रहा है? देखिए, the poet says that all small and big balloons are tied with the string and if there is wind then they will tug like anything. तो थर्ड स्टेंजा में पोएट कह रहा है कि कुछ गुब्बारे छोटे हैं और कुछ बड़े हैं, सभी धागे से बंधे हैं और अगर हवा चलेगी तो ये किसी भी दिशा में खींचते चले जाएंगी। ठीक है, आगे देखते हैं।
Let's read. Read the following passage carefully. अब यहाँ पर एक पैसेज है जिसे हमें पढ़ना है और उसके नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उनके आंसर्स हमें लिखने हैं। चलिए मैं लाइन बाय लाइन पैसेज को पढ़ के आपको समझा देती हूँ। In a small village there lived a rich man. एक छोटे से गांव में एक अमीर आदमी रहता था। He had a friend who could not hear. उसका एक दोस्त था जो सुन नहीं सकता था। The deaf friend learned that the rich man was ill. बहरे दोस्त को पता चला कि अमीर आदमी बीमार है। So he went one afternoon to visit the rich man. इसलिए वह एक दोपहर में अमीर आदमी के घर मिलने गया। I must see my friend and try to make him happy, he said to himself. उसने खुद से कहा, क्या कहा कि मुझे अपने दोस्त से मिलना चाहिए और, और उसे खुश करने की कोशिश करनी चाहिए। But I must think of what I am doing to say. लेकिन मुझे सोचना चाहिए कि मैं क्या कहने जा रहा हूँ। I must take care and not say anything that might make him angry. मुझे ध्यान रखना चाहिए और कुछ भी ऐसा नहीं कहना चाहिए जिससे वह नाराज़ हो जाए। First I'll ask, well, how are you today? He'll answer, fine, thank you. सबसे पहले मैं पूछूंगा, अच्छा आज तुम कैसे हो? वह जवाब देगा, ठीक हूँ, तो धन्यवाद। Then I'll ask him about his food. फिर मैं उससे उसके खाने के बारे में पूछूंगा। He'll say, rice without salt. वह कहेगा, बिना नमक का चावल। And I'll say, that's good for you. और मैं कहूँगा कि यह तुम्हारे लिए अच्छा है। I hope it helps you. मुझे उम्मीद है कि यह तुम्हारी मदद करेगा। Then I'll ask, फिर मैं पूछूंगा, Who is your doctor? तुम्हारा डॉक्टर कौन है? And he will tell me that such and such person is his doctor, and I'll say, I hope God I will help him with his work. और वह मुझे बताएगा कि ये व्यक्ति उसका डॉक्टर है और मैं कहूँगा कि मुझे उम्मीद है कि भगवान उसके काम में उसकी मदद करे, यानी डॉक्टर की मदद करे कि वह उसके फ्रेंड को जल्दी ठीक कर दे। आगे देखिए, The deaf man then reached the rich man's house and sat down near his bed. अब बहरा आदमी उस अमीर आदमी के घर पहुंचा और उसकी बिस्तर के पास बैठ गया। The rich man was too sick and was not too happy to have someone to talk to. अब अमीर आदमी बहुत बीमार था और बात करने के लिए किसी की मौजूदगी से खुश नहीं था, यानी कि वह किसी से बात नहीं करना चाहता था। My dear friend, how are you, asked the deaf man. मेरे प्यारे दोस्त, आप कैसे हैं, बहरे आदमी ने पूछा। I am troubled with a bad fever, answered the rich man. मुझे बहुत तेज़ बुखार है, अमीर आदमी ने जवाब दिया। I can't sleep at night, मैं रात को सो नहीं पाता। The deaf man smiled and said, बहरा आदमी मुस्कुराया और बोला, very good, I hope God will help, will keep you this way. और आदमी मुस्कुराया और बोला कि बहुत अच्छा, मुझे आशा है कि भगवान आपको इसी तरह बनाए रखेंगे। देन ही आस्क्ड, फिर उसने पूछा, व्हाट डू यू ईट, तुम क्या खाते हो? By this time the rich man was angry, the dust of the earth, he answered. अब तक अमीर आदमी जो था उसे बहुत गुस्सा आ चुका था और उसने आंसर दिया कि पृथ्वी की धूल यानी कि ज़मीन की मिट्टी खाता हूँ। That's good for you, said the deaf man. अब उस बहरे आदमी ने क्या कहा कि यह तुम्हारे लिए अच्छा है। I hope it helps you, मुझे उम्मीद है कि इससे आपको मदद मिलेगी। And tell me who is your doctor, और मुझे बताओ कि तुम्हारा डॉक्टर कौन है। Doctor, cried the rich man, death himself. Doctor, अमीर आदमी चिल्लाया और बोला, मृत्यु, अ, स्वयं यानी कि डेथ खुद, मौत जो है वही डॉक्टर है, है ना। Oh that's good, said the deaf man. ओ यह अच्छी बात है, बहरे आदमी ने कहा। I hope God will help him with his work and he return home. मुझे उम्मीद है कि भगवान उसके काम में उसकी मदद करेंगे और वह घर लौट आया। तो इस तरीके से बहरे आदमी ने तो पता नहीं क्या ही सोचा था, उसने पता नहीं क्या बोला और ये कॉन्वर्जेशन उनके बीच हुई। तो ये हमने अजीबो गरीब थोड़ा सा पैसेज पढ़ा। इसमें स्टोरी क्या थी, एक दो दोस्त होते हैं एक छोटे से गांव के, एक अमीर आदमी होता है और उसका दोस्त जो रहता है वो सुन नहीं पाता है, मतलब बहरा होता है। तो जब वो अमीर आदमी बीमार होता है, वो बहरा आदमी से मिलने जाता है, तो मिलने से पहले ही वो डिसाइड कर लेता है कि वो क्या पूछेगा और सामने वाला उसे क्या आंसर करेगा। बट यहाँ तो उसका उल्टा ही हो जाता है। तो उल्टा होने की वजह से यहाँ सब कुछ गड़बड़ हो जाती है और पूरा गड़बड़ घोटाला हमने अभी यहाँ देख ही लिया। चलिए तो अब इसके कुछ क्वेश्चन हैं, उनका आंसर भी कर लेते हैं।
पहला है where did the rich man live. Rich man कहाँ रहता था, अमीर आदमी कहाँ रहता था? The rich man lived in the village. जो अमीर आदमी था वो विलेज यानी गांव में रहता था। आगे देखिए, why did the deaf friend go to visit the rich man. बहरा दोस्त अमीर आदमी से मिलने क्यों गया था? तो इसका आंसर होगा, देखिए द डीफ फ्रेंड हम लिखेंगे, उसके बाद गो का हो जाएगा वेंट, क्योंकि यहाँ पर जो सेंटेंस है वो पास्ट में चला जाएगा। ठीक है, the deaf friend went to visit the rich man because the rich man was ill. तो क्या था, बहरा दोस्त अमीर आदमी से मिलने गया क्योंकि अमीर आदमी बीमार था। आगे देखिए, fill in the blanks with the correct words given in the brackets. तो यहाँ पर हमें करेक्ट वर्ड से ब्रैकेट को फिल करना है, सॉरी ब्लैंक को फिल करना है, ब्रैकेट्स में दिए गए हैं वर्ड्स। देखिए फर्स्ट क्या है, द मैन वॉज इल। तो कौन सा मैन इल था? रिच, यानी अमीर व्यक्ति बीमार था। अगला है the deaf man wanted to make the rich man. जो बहरा आदमी था वो रिच आदमी को क्या करना चाहता था? हैप्पी, हैप्पी, मगर वो तो हो गया एंग्री। चलिए फिर क्या है, say whether the following statement are true और फॉल्स। तो यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, वो सही है या गलत है वो हमें बताना है। मैंने ऑलरेडी फिल कर रखे हैं, बट मैं आपको इसे हिंदी में अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ। The deaf man's question made the rich man happy. क्या जो डीफ मैन, जो बहरा आदमी था, उसके सवालों से रिच मैन खुश हुआ? उसने उसे खुश किया? नहीं, बल्कि वो गुस्सा हो गया। अगला है the deaf man said all the wrong things because he could not hear the rich man's answer. देखिए जो बहरा आदमी था उसने सारी ही चीज़ें बिल्कुल उल्टी कही, क्योंकि वो जो अमीर आदमी था उसके उत्तर यानी जवाब को नहीं सुन पाया। जी हाँ, उसने सारी चीज़ें बिल्कुल उल्टी कही थी। अगला है the deaf man went home thinking that he had made his friend him happy. अब जो बहरा आदमी होता है वो घर चला जाता है ये सोचकर कि उसने उसके दोस्त को खुश कर दिया। तो बिल्कुल हाँ, उसे ऐसा लगता है कि उसने उसके दोस्त, दोस्त को खुश कर दिया और ऐसा सोचकर वो घर चला जाता है। तो इस तरीके से हमने इस छोटे से चैप्टर को समझा था और आज हमने इसकी एक्सरसाइज भी कंप्लीट कर ली है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तो बने रहिए चैनल पर। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने क्लासमेट्स, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर न केवल आपको एट्थ के बल्कि नाइन्थ और अदर क्लासेस के भी वीडियोस प्रोवाइड होने वाले हैं। न केवल इंग्लिश के बल्कि संस्कृत और अदर सब्जेक्ट्स के वीडियोस भी मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस एक चैनल पर आपको सभी सब्जेक्ट्स के डाउट क्लियर होने वाले हैं। Thanks for watching this video. Take care, bye bye.